किसी भी सब्जी में खास तौर पर धनिया इस्तेमाल किया जाता है। यह सब्जी को देखने में सुंदर लगने के साथ स्वाद को बढ़ाने का भी काम करता है। साथ ही इसमें vitamin, calcium, iron, antioxidant, antibacterial गुण होते हैं। ऐसे में इसे खाने से वजन कंट्रोल रहने के साथ अन्य बीमारियों से भी बचाव रहता है। खास तौर पर diabetes के मरीजों को इसका सेवन जरूर करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे धनिया खाने से मिलने वाले फायदों के बारे में। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। diabetes में धनिया है फायदेमंद। शरीर में इंसुलिन की मात्रा असंतुलित होने पर diabetes के मरीज बढ़ने या कम होने का खतरा रहता है। इससे बचने के लिए इन लोगों को अपनी डेली डाइट का खास ध्यान रखने की सलाह दी जाती है। ऐसे में औषधीय और पौष्टिक गुणों से भरपूर धनिया का सेवन करना बेस्ट ऑप्शन है। धनिया में ग्लाइसेमिक इंडेक्स 33% पाया जाता है। असल में यह इंडेक्स खाने में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा को मापने का एक पैमाना है। इससे ही शरीर में शुगर लेवल की मात्रा पर असर का पता चलता है। साथ ही कम जीआई लेवल वाली चीजें खाने में जल्दी पचने के साथ वजन को कम करने का काम करती है। तो आइए जानते हैं कैसे करना है इसका सेवन। इसके लिए 10 ग्राम साबुत धनिया को 2 लीटर पानी में भिगोकर रात भर रखें। सुबह इस पानी को छन्नी से छानकर खाली पेट पिएं। आप चाहे तो पूरा दिन इस पानी का सेवन कर सकते हैं। धनिया में मौजूद फ्लेवोनॉइड, पॉलीफेनॉल, बी कैरोटीनॉइड जैसे कंपाउंड खून में एंटी हाइपरग्लाइकेमिक, इंसुलिन डिस्चार्जिंग और इंसुलिन प्रोड्यूस करने में मदद करते हैं। इसके कारण ब्लड में ग्लूकोज लेवल नियंत्रित रहता है। तो आइए जानते हैं धनिया के अन्य लाभ। इसमें फैट कम होने से कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद मिलती है। ऐसे में दिल स्वस्थ रहने के साथ इससे जुड़ी बीमारियों के होने का खतरा कम रहता है। धनिया के पत्तों को छाछ में मिलाकर पीने से पाचन तंत्र मजबूत होता है। इसके अलावा बदहजमी, एसिडिटी आदि से आराम मिलता है। एक गिलास पानी में धनिया के बीजों को 2 घंटे या रात भर भिगोएं, फिर इसे गैस की धीमी आंच पर मिश्रण को आधा होने तक उबालें। तैयार पानी को दिन में 2 बार पिएं। इससे पेट लंबे समय तक भरा रहेगा। ऐसे में भूख कम लगने से वजन कंट्रोल रहने में मदद मिलेगी। अक्सर कई लोग मुंह में छाले होने की समस्या से परेशान रहते हैं। इससे राहत पाने के लिए 250 लीटर पानी में एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालकर मिलाएं। इसे छानकर तैयार पानी से दिन में 2 से 3 बार कुल्ला करें। ऐसा करने से छालों से जल्द ही छुटकारा मिल जाएगा। चेहरे पर पड़े दाग धब्बे, पिंपल्स, झुर्रियां, सनटैन आदि की परेशानी को दूर करने के लिए धनिया बेहद फायदेमंद माना जाता है। इसमें मौजूद antioxidant, antibacterial, anti inflammatory गुण स्किन को गहराई से पोषित करते हैं। ऐसे में स्किन से जुड़ी परेशानी को दूर करके चेहरा एकदम साफ, निखरा और जवान नजर आता है।
इसे इस्तेमाल करने के लिए एक बड़ा चम्मच धनिया के बीज को एक कप पानी में रात भर भिगोएं, फिर सुबह इस पानी को टोनर के रूप में कॉटन की मदद से चेहरे पर लगाएं। ऐसा लगातार कुछ दिनों तक करने से आपको फर्क नजर आने लगेगा। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने आपको बताया धनिया के फ़ायदों के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आए। अगर आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाएँ। लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Keep sharing and keep supporting us. हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.